Please subscribe to Cookwithpassion and please hit the bell icon to get the notifications. Hello friends, Cookwithpassion में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ बॉइल्ड egg curry की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, ये egg curry की रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और ये egg curry की रेसिपी खाने में बहुत ही यमी और टेस्टी है। कोई भी इसको बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना सकता है। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पानी को बॉईल होने रख दिया है। तो सबसे पहले हम एग्स को बॉईल करेंगे। तो सबसे पहले कंडीशन ये है दोस्तों कि जो हम एग्स हैं वो ठंडे पानी में नहीं डालेंगे। सबसे पहले हम पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जब पानी बॉइलिंग कंडीशन में हो, स्टेज पर आ जाए, उसमें हम नमक ऐड करेंगे। और देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो अब हम इसमें एग्स को ट्रांसफ़र करेंगे। इससे जो एग्स हैं वो पील करने बहुत ही आसान होते हैं। तो दोस्तों, नेक्स्ट टाइम से एग्स बॉईल करने के लिए आप इस टिप को ज़रूर इस्तेमाल करें। और हमें एग्स को हार्ड बॉईल करना है, इसलिए हम एग्स को मिनिमम दोस्तों पाँच से सात मिनट तक बॉईल करेंगे और फिर इसी पानी में हम इसको दस मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर इनको पील कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे जो एग हैं वो अच्छे से बॉईल हो जाएँगे। तो चलिए हम एग्स की करी के लिए मसाला बनाना शुरू करते हैं अब। तो यहाँ दोस्तों मसाले के लिए मैंने तीन अनियंस ले लिए हैं, तीन टमाटोज़ ले लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार पांच हरी मिर्चें और कुछ कलियां मैंने लहसुन की ले ली हैं। इन सब चीज़ों की दोस्तों हम फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। तो सबसे पहले एक मिक्सर जार में दोस्तों प्याज को हम रफली काट लेंगे। तो यहाँ पर सभी प्याज को मैंने रफली चॉप करके इस मिक्सर में डाल लिया है और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। बाकी चीज़ों को हम बाद में ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर अनियन पेस्ट बिल्कुल तैयार है दोस्तों। इसको अभी हम किसी में बाउल में निकाल लेते हैं और बाकी सारी चीज़ों की पेस्ट हम मिक्स करके बना लेंगे। टमाटो, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन सारी चीज़ों को हम इकट्ठे डाल करके उनकी एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। गार्लिक को हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि वो अच्छे से बारीक हो सके और इन सारी चीज़ों को हम टमाटर के साथ डाल करके इनकी भी एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेते हैं।
तो यहाँ पर हमारी टमाटो पेस्ट भी दोस्तों बन कर के बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर हमें कुछ मसालों की ज़रूरत है, ड्राई मसाले, जिसमें सबसे पहले मैंने एक चम्मच नमक ले लिया है। उसके साथ साथ ही दोस्तों हम एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे। एक बड़ा चम्मच मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ, इससे करी का जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। एक छोटा चम्मच हम हल्दी पाउडर ले लेंगे। एक चम्मच के करीब हम धनिया पाउडर ले लेंगे। और इसके साथ साथ एक छोटा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है। तो सबसे पहले पैन में हम मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। दोस्तों, आज की egg curry हम मस्टर्ड ऑयल में बनाएँगे। सबसे पहले हम मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म कर देंगे धुआँ आने तक और फिर इसको हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। अब अनियन पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे और दो मिनट के लिए इसको हम भून लेंगे। मस्टर्ड ऑयल को दोस्तों सबसे पहले अच्छे से पकाना बहुत ही ज़रूरी होता है, वरना सब्ज़ी में से या करीज़ में से तेल की जो है वो सुगंध आती रहती है। तो इसलिए गर्म होने तक, अच्छा धुआँ आने तक पहले मस्टर्ड ऑयल को पका लें, फिर थोड़ा सा उसको ठंडा कर लें। जैसे ही वो थोड़ा ठंडा हो फिर आप अपनी टमाटो पेस्ट या अनियन पेस्ट इसमें ऐड करें। तो यहाँ दो तीन मिनट हो गए हैं प्याज को भूनते हुए। अच्छे से हम इसको मिक्स करते हो जाएँगे और आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है, थोड़े से ये गोल्डन हो चुके हैं। तो लगभग इन प्याज को पकते हुए दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इनमें ये ड्राई मसाले ऐड कर देंगे और इनको भी अच्छे से हम भून लेंगे। एक मिनट इन सूखे मसालों को भी हम इसमें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब दोस्तों हम इसमें एक चम्मच या दो चम्मच के करीब दही ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पर ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं किया है, बिल्कुल नॉर्मल सी मैंने इसमें दही ऐड कर दिया है। इससे जो है ग्रेवी है बहुत ही थिक बनेगी और इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। इसने साइड्स पर ऑयल को रिलीज़ कर दिया है। इस स्टेज पर दोस्तों हम इसमें टमाटो पेस्ट जो हमने बना करके रखी थी वो ऐड करेंगे।
सारी टमाटो और गार्लिक जिंजर पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे और इस पेस्ट को डाल करके भी हम इस मसाले को पाँच से सात मिनट तक भून लेंगे, जब तक कि टमाटर, अदरक, लहसुन भी अच्छे से इसमें भून करके पकना जाए। इसमें ज़्यादा नहीं दोस्तों, सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे और आप देख सकते हैं ये ग्रेवी काफ़ी थिक होना शुरू हो चुकी है दोस्तों। इसे अभी हम ढक करके पाँच मिनट पकाएंगे जब तक कि ये ऑयल अच्छे से रिलीज़ ना कर दे। तो पाँच मिनट बाद इसने काफ़ी ऑयल साइड्स पर दोस्तों रिलीज़ कर दिया है। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, बीच-बीच में एक दो बार हम इसको हिला लेंगे ताकि जो मसाला है वो पैन के नीचे चिपके ना। एक बार फिर से ढक करके एक दो मिनट और इसको कुक कर लेंगे। तो यहाँ दोस्तों मसाला लगभग तैयार है, पक चुका है, काफ़ी थिक हो चुकी है हमारी ग्रेवी। तो थोड़ा सा इसको एडजस्ट करने के लिए हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। यहाँ पर लगभग मैंने आधा कप के करीब इसमें पानी ऐड कर दिया है। अभी इसको हम एक उबाल आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों एग अच्छे से बॉईल हो चुके थे, मैंने इनको छील लिया है इस तरह से फोक की हेल्प से या फिर टूथपिक की हेल्प से आप इसमें इस तरह से छेद कर दें ताकि जो मसाला है वो एग्स के अंदर अच्छे से भर जाए और इसमें सारा जो मसाले का फ्लेवर है एग्स के अंदर आ जाए। तो इस तरह से आप इसमें छेद से कर लें, इसको प्रिक कर लें। आप चाहें तो इसको पीसीज में भी कट करके ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मसाला दोस्तों लगभग बिल्कुल तैयार है। साइड्स पर ऑयल अच्छे से मसाले ने रिलीज़ कर दिया है। बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ गया है ग्रेवी का। तो इस स्टेज पर दोस्तों हम इसमें एग्स को ऐड कर देंगे। अगर आपको दोस्तों मसाला ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने एक मुट्ठी भर करके इसमें हरा धनिया कट करके जो है वो डाल दिया है, जिससे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। तो अभी हम इसमें बॉयल्ड एग्स ऐड करेंगे।
और मसाले से सारे एग्स को हम अच्छे से कोट कर लेंगे। अभी हमें इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। लगभग हमारी जो egg curry है बन कर के तैयार है। दो चार मिनट हम इसको कुक करेंगे ताकि जो मसाले का फ्लेवर है वो एग्स में चला जाए। इसको हम ढक करके सिर्फ दो चार मिनट ही पकाएंगे। बिल्कुल सिम कर दिया है हमने फ्लेम को। तो ये जो हमारी egg curry है दोस्तों लगभग बन के तैयार है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एग्स को अच्छे से हम कोट कर लेंगे मसाले से। तो आप देख सकते हैं इसका कलर टेक्सचर gravy का कितना अच्छा आया है दोस्तों। फ्लेम को हम बंद कर देंगे और हमारी जो egg curry है बन कर के तैयार है। ऊपर से हरे धनिया से हम इसको गार्निश कर लेंगे और गरम गरम हम इसको सर्व कर सकते हैं। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों लाइक शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने कमेंट्स करके अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आगे भी ऐसी अच्छी वीडियोस के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।